ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। क्या कोरोना महामारी बनने जा रहा है? कैसे बचा जाए इस बीमारी से? कोरोना वायरस की पहली मौत कर्नाटक में हुई तो मुल्क भर में अब तक दो लोग मर चुके हैं। कोरोना वायरस की संजीदगी को देखते हुए मुल्क भर में एहतियात बरतने की कोशिश जारी है। कर्नाटका में यदुरप्पा हुकूमत की जानिब से एहतियाती कदम उठाए जा रहे हैं। कोरोना से हैबत खाकर आने वाले पंद्रह दिन तक कॉलेजेस को छुट्टी भी दी गई है, तो स्कूल की गर्मियों की छुट्टी भी कल से ही जारी हो चुकी है। बच्चों को इम्तिहानात के बगैर ही पास करने का फैसला लिया गया है, जिसमें बच्चों में काफ़ी खुशी नज़र आ रही है। कर्नाटक हुकूमत ने पूरे हफ्ते के लिए एक तरह की तालाबंदी का ही ऐलान कर दिया है। मॉल, पब, सिनेमाघर इजलास पर पाबंदी लगा दी गई है। स्कूलों को छुट्टी है पर असातिज़ाओं को हाजिर रहने का हुक्म दिया गया। कई हजार करोड़ रुपए का नुकसान का कयास लगाया जा रहा है। तो फिलहाल भारत में ही टूरिस्ट यानी सैलानियों की कमी की वजह से 8,500 करोड़ नुकसान हो चुका है, जबकि भारत अभी तक उस कदर मुतासिर नहीं हुआ है जैसे दूसरे ममालिक हुए। अमेरिका और चाइना एक दूसरे को जिम्मेदार ठहराने की कोशिश कर रहे हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने तो इसे पेंडेमिक यानी महामारी वबा कहकर पूरी अमेरिका में ऐलान भी कर दिया है। वाज़ेह रहे कि डब्ल्यू एच ओ ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने अब तक कोरोना वायरस को महामारी या वबा नहीं कहा था। महामारी उस बीमारी को कहा जाता है जो एक ही वक्त में दुनिया के अलग-अलग मुल्कों में लोगों में फैल रही हो, इसके मरीज पाए जा रहे हो। यह लफ्ज़ इसलिए भी इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि यह जरासीम बहुत तेज़ी से फैलते रहते हैं। इसकी सच्चाई कितनी है और किस कदर यह ख़तरनाक है, इस पर भी अलग-अलग ख्यालात हो सकते हैं और उसका इजहार भी किया जा रहा है। यह ज़रूर है कि भारत को ज़्यादा सतर्क रहना पड़ेगा। बैरूनी ममालिक में भारत के जैसे भीड़ भाड़ वाले इलाके बहुत कम होते हैं। अगर इटली, ब्राज़ील, कनाडा, ब्रिटेन और दीगर मुल्कों की जहाँ पर शॉपिंग मॉल होते हैं, जहाँ जाकर ख़रीद फरोख्त होती है, पर भारत में ऐसा नहीं है। आपको कुछ ही लम्हों में कई लोग मिलते, बाज़ारों की भीड़ नज़र आती है। लिहाजा अगर भारत इसकी चपेट में आता है तो बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ सकता है, ऐसा लोगों का कहना है। पूरे देश में एहतियाती इकदाम किए जा रहे हैं, पर आवाम की भी अपनी जिम्मेदारी होती है। यहाँ पर वायरस से भी ज़्यादा अफवाहें गश्त करती है। हाथ मिलाने से भी यह बीमारी फैल सकती है। शायद इसी डर से एक दूसरे को दूर से ही सलाम किया जा रहा है। भारत के वज़ीर आज़म भी हाथ मिलाने से बच रहे हैं और दूर से ही सलाम करना बेहतर समझ रहे हैं। लेकिन इस बारे में जो गलत फहमियाँ आम हुई हैं, इन्हें दूर करते हुए इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के सदर डॉक्टर राजन शर्मा ने बताया कि बच्चों में ज़्यादा यह वायरस असर नहीं करता। उम्र रसीदा लोगों में खासकर अट्ठावन से साठ के उम्र से ज़्यादा लोगों पे ज़्यादा असर करता रहता है। देहात में यह बीमारी फैलने के इम्कानात बहुत कम है। यह एक शहरी बीमारी है। फ़िलहाल गर्मी है तो गर्मी के मौसम में यह वायरस ज़्यादा असर नहीं करता। यह भी गलत है कि हर खांसने वाला जिसे बुखार है वह कोरोना से ही मुतासिर हो सकता है। यह भी एक अफवाह है। यह भी अफवाह फैलाई गई है कि चिकन अंडे से वायरस फैलता है, जो बिल्कुल झूठ है। भारत में खासकर कर्नाटक, महाराष्ट्र सरहद जैसा बेलगाम शहर है, खासकर यह बात देखी जा रही है कि कुछ भी बीमारी हो तो इल्ज़ाम बेचारे मुर्गी पर लगाया जाता है। कोरोना वायरस के डर से बेलगाम में मुर्गियां मुफ्त में भी बांटी जा रही है। यह खबर मुल्क भर में फैली हुई है। भारत में मेले, यात्रा या उर्स इज्तिमात होते रहते हैं, कभी कोई वायरस फैला हुआ नहीं देखा जाता। लिहाजा अफवाहों पर तवज्जो ना दे। यह भी गौर करने की बात है कि जितना चर्चा कोरोना वायरस का हो रहा है, सुबह शाम इसका जिक्र अज़कार चल रहा है। यह एक खतरनाक वायरस है यकीनन, जो दुनिया के तकरीबन मुल्कों तक पहुंच चुका है, हज़ारों लोग मारे जा चुके हैं। लेकिन अगर एक बात और तवज्जो कर देने की होगी, अगर भारत की ही बात कर ली जाए तो हर लम्हा एक बच्चे की मौत भूख से होती है। यूनिसेफ का कहना है कि भारत में तकरीबन पैंसठ मासूम बच्चे खाने की कमी से मरते हैं। एक हज़ार में चौंतीस बच्चे तो माँ की पेट में ही दम तोड़ देते हैं। हर रोज 19 करोड़ लोग आज भी भारत में खाली पेट सोते हैं। सड़क हादसों में हर लम्हा लोग मरते रहते हैं। किसान हर रोज खुदकुशी कर रहा है, हर लम्हा बलात्कार होते रहते हैं, हर लम्हा दहेज के लिए गरीब बेटी जला दी जाती है। गरीबी कोरोना वायरस से भी खतरनाक होता है साहब। ऐसे कई वायरस आए और चले गए, पर हमें सोचने की ज़रूरत है कि देश की मईशत को लेकर गरीबी तक, फुटपाथ पर सोने वाले गरीब से लेकर मजदूर तक को दो वक्त की रोटी नहीं दे सकते और बची कुछ कसर हमारे सियासी कायद मजहबी दंगों में पूरी कर लेते। यकीनन कोरोना वायरस से बचने के लिए पूरी कोशिश करनी चाहिए, पर ऐसा भी हो सकता है कि कुछ लोग इस बीमारी में मर जाने की दुआ कर रहे होंगे, क्योंकि गरीबी का वायरस जिंदगी भर मारता रहता है, भूख से तड़प तड़प कर मरता है। लिहाजा जो सुबह शाम मोबाइल रिंगटोन से लेकर टीवी स्क्रीन तक जिक्र किया जा रहा है, यही फिक्र देश के दिगर मसाइल को लेकर भी होती रहे, ताकि माशरे में दिगर बीमारियों के वायरस ख़त्म हो जाए। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।